देश में बने नए संसद भवन में आज से संसद के विशेष सत्र की शुरुआत होगी। आपको बता दें कि विशेष सत्र के पहले दिन पुराने संसद भवन में तमाम जो सांसद है वो बैठे थे, लेकिन आज वो दिन है जब नए संसद भवन में तमाम जो सांसद है वो पहुंचेंगे। इसको लेकर के विशेष तैयारियां भी कर ली गई है और एक अलग अंदाज जो है वो सांसदों और PM Modi का देखने को मिलेगा जब वो नए संसद भवन में प्रवेश करेंगे। अलग तरीके की तैयारियां की गई है और कहा यह जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमाम सांसदों को लीड करेंगे और पुराने संसद भवन से जितने भी सांसद हैं और PM Modi के साथ पैदल ही चल करके नए संसद भवन में प्रवेश करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तमाम सांसदों के हाथ में संविधान की एक कॉपी भी होगी और एक अलग अंदाज जो है वो भी देखने को मिलेगा। दरअसल देश में नए संसद भवन की नई बिल्डिंग में कार्यवाही की शुरुआत का समय भी तय हो चुका है। लोकसभा की बैठक आज यानी कि मंगलवार दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर नए संसद भवन में होगी। वहीं राज्यसभा की बैठक दोपहर सवा दो बजे नए संसद भवन में होगी। इस मौके पर मनमोहन सिंह, शिबू सोरेन जैसे वरिष्ठ सांसद को केंद्रीय हॉल में बोलने के लिए आमंत्रित भी किया गया है। इससे पहले आपको बता दें कि बीते दिन सोमवार को दोनों सदनों में संविधान सभा से अब तक 75 वर्षों के संसदीय यात्रा उपलब्धियां, अनुभव, स्मृतियां और सीख विषय पर चर्चा हुई। वहीं इस चर्चा के पूरा हो जाने के बाद राज्यसभा में सभापति जगदीप धनखड़ और लोकसभा में अध्यक्ष ओम बिरला ने घोषणा की कि अगली बैठक नए संसद भवन में होगी। बिरला ने सोमवार को सदन की कार्यवाही को स्थगित करते हुए घोषणा की कि संसद की अगली बैठक मंगलवार को एक बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू हो गई। वहीं धनखड़ ने उच्च सदन की कार्यवाही को स्थगित करते हुए ये घोषणा की कि सदन की अगली बैठक आज यानी मंगलवार को सवा दो बजे शुरू होगी। आपको बता दें कि संसद का विशेष सत्र 18 से 22 सितंबर तक चलने का कार्यक्रम है। वहीं मालूम हो कि करीब डेढ़ घंटे का ये प्रोग्राम राष्ट्रगान के साथ शुरू होगा। इसके बाद सदन के सीनियर नेता सभी सांसदों को नए संसद भवन तक ले जाएंगे। दोनों सदनों के सांसदों की फोटो ली जाएगी। सांसदों को नए पहचान पत्र मिलेंगे। केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाया है। स्पेशल सत्र में पांच बैठकें होंगी। इस दौरान चार बिल भी पेश किए जाएंगे। उधर विपक्षी पार्टियों ने सरकार से सवाल जवाब करने के लिए नौ मुद्दे का लिस्ट भी तैयार किया है। आपको यहाँ पर बताते चले कि संसद का पांच दिवसीय विशेष सत्र बीते दिन सोमवार से शुरू हो गया है। संसद के इस विशेष सत्र के दौरान केंद्र सरकार की ओर से आठ विधेयक पेश किए जाने हैं। इस बीच चर्चा है कि संसद के विशेष सत्र में ही मोदी सरकार महिला आरक्षण बिल ला सकती है। वहीं सोमवार की शाम आपको बता दें कि मोदी कैबिनेट में महिला आरक्षण बिल पर मंजूरी भी लग गई है। तो ऐसे में आज जब नए संसद भवन में तमाम सांसद PM Modi के साथ जाएंगे तो एक अलग और बेहद ही खास तस्वीर जो है वो देखने को मिलेगी।
धीरे धीरे से धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीज़न सिक्स के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम सात बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.